ब्रेक के बाद आरोग्य मंत्र में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आइए बातचीत करते हैं डॉक्टर प्रताप चौहान से। तो डॉक्टर साहब, ये जो आपने बताया कि आयुर्वेद में ऐसी एक ब्रांच एग्जिस्ट करती है, लेकिन मेरा प्रश्न ये है कि जितने भी ईएनटी रिलेटेड रोग होते हैं, चाहे वो हमारा नेज़ल एलर्जी हो, साइनसाइटिस हो, आंखों का नहीं दिखता, इसका वात पित्त कफ से क्या संबंध है?
जी। हम्म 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 जी। बिल्कुल, देखिए हर रोग तो वात पित्त कफ से ही होता है, दोष प्रकोपित होंगे। मान लो आपकी नाक में ड्राइनेस है, जैसे अभी पिछले हमारे जो दर्शक थे उन्होंने कहा जी नाक की हड्डी बढ़ गई, इसका मतलब क्या हुआ, अंदर बलगम सूख रहा है। कुछ लोग ऐसी कंप्लेन करते हैं कि नाक में खुश्की रहती है, ड्राइनेस रहती है, तो जहाँ भी ड्राइनेस हो गई तो क्या हो गया, वात का प्रकोप हो गया।
बात हो गया जी।
वात जो है वो रुक्षता पैदा करती है, समझ लीजिए इसको।
हम्म हम्म
ड्राइनेस कहीं पर भी हो आपको तो एकदम से वात की तरफ आपका ध्यान जाता है। कभी कभार लोग ये भी कहते हैं कि जी नाक में बड़ी तेज़ी से जलन होती है, खुजली भी होती है और कभी-कभी खून भी आ जाता है नाक से।
हम्म, वो पित्त का, पित्त का।
ये क्या हो गया, सीधी सी बात है, गर्मी, गर्मी बढ़ गई।
हम्म जी हाँ जी बिल्कुल।
आप भी जानने लगे हो आयुर्वेद को, तो पित्त बढ़ गया है तो वो पित्त का रोग है। और अगर कोई आपको कहे कि जी नाक भरी रहती है बलगम से, हमेशा सांस भी नहीं आता है, रात को जो है बलगम निकलता रहता है, बहुत मोटा थिक सफ़ेद रंग का बलगम आता रहता है, तो वो क्या हो गया जी,
जो आपका कफ हो गया।
कफ बढ़ गया है।
जी।
तो वात पित्त कफ, लेकिन बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, आपको ये जानना जरूरी है। देखिए कितना गहरा ये नॉलेज है, कितनी गहरी साइंस है कि दोष के अनुसार चिकित्सा की जाएगी। ये बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है।
बहुत और बहुत अच्छी बात आयुर्वेदिक चिकित्सा की है कि बेसिक प्रिंसिपल्स वही रहते हैं, चाहे भयंकर से भयंकर रोग हो, छोटा सा रोग हो, बेसिक प्रिंसिपल्स चेंज नहीं होते।
जी। जी। जी।
बहुत अच्छी बात है।
जी।
आइए डॉक्टर साहब बात करते हैं हमारे शो के अगले कॉलर से। नमस्कार जी,
नमस्कार जी।
आपका स्वागत है हमारे कार्यक्रम में। नाम बताइए और ये बताइए आप कहाँ से बोल रहे हैं।
मैं सिया बोल रही हूँ लुधियाना से, पंजाब।
हाँ जी, पूछिए डॉक्टर साहब से अपना प्रश्न।
हाँ जी।
हाँ जी बोलिए।
सर मेरा ना बेटा है थ्री इयर्स थ्री मंथ का और ना उसको ऑलवेज कोल्ड एंड कफ रहता है।
अच्छा,
मतलब पूरा साल ही रहता है और उसकी एलोपैथिक मेडिसिन चलती ही रहती है।
छः महीने का है?
हाँ जी।
छः महीने का है, छः साल का?
तीन साल तीन महीने का है।
अच्छा, तीन साल तीन महीने का है। और उसको कोल्ड जो बचपन से ही रहता है, जन्म से ही?
हाँ जी। नहीं, जन्म टाइम तो ठीक था, मतलब एक साल तक तो फिर भी कुछ ठीक रहा, उसके बाद से ही रहता है।
अच्छा, तो केवल नाक में रहता है या चेस्ट में भी उसके कंजेशन, छाती में भी जम जाता है बलगम?
चेस्ट में भी रहता है सर। और डॉक्टर्स बोलते हैं कि इसको डस्ट और स्मोक से एलर्जी है।
चेस्ट में भी रहता है। देखिए देखिए वो ठीक है, डॉक्टर जो भी बोलते हैं वो आप उनकी बात सुनिए, लेकिन हमारी बात भी सुनिए।
हाँ
बच्चा अभी छोटा है, अभी उसको इलाज करेंगे तो अच्छा रहेगा।
जी। जी।
हम इसको कफ का रोग कहते हैं।
हाँ।
हम तो अपनी बिल्कुल आयुर्वेदिक भाषा में बात करना चाहते हैं आपसे। कफ का प्रकोप है, बच्चों की जो उम्र है वो भी कफ की उम्र होती है। हमारे आयुर्वेद में लिखा है कि बचपन कफ प्रधान होता है, युवावस्था पित्त प्रधान है, वृद्धावस्था जो है वात प्रधान होती है। तो कफ की एज में है बच्चा वो अभी, और उसको कफ का प्रकोप बार बार हो जाता है। यानी कि हम अगर समझने की कोशिश करें क्यों होता है, उसका नाक, गला, फेफड़े वो कमज़ोर हैं। थोड़ा बहुत धूल मिट्टी ठंड लग गई, कुछ ठंडा कुछ पानी पी लिया, कुछ कर लिया, उसको तुरंत वो पकड़ लेगा। तो उसमें करना क्या है, पहली चीज़ हमें उसके फेफड़ों की, गले की, नाक की immunity पावर को बढ़ाना है, ताकि उसमें शक्ति रहे, धूल मिट्टी को वो बर्दाश्त कर सके। नंबर एक। उसके लिए क्या करेंगे, उसको थोड़ा शहद चटाइए आप, बहुत फ़ायदा करता है शहद। शहद जो है फेफड़ों के लिए बहुत अच्छा है, और अब तो तीन साल का वो हो गया है, ऑलमोस्ट सवा तीन साल का, थोड़ा च्यवनप्राश भी उसको चटाना शुरू कर दीजिए आप, थोड़ा थोड़ा च्यवनप्राश उसको चटाना। दूसरी चीज़, कफ उसको ना बने उसके लिए अदरक का रस बहुत बढ़िया काम करता है। ताज़ा अदरक का रस निकालो, उसमें बराबर मात्रा में शहद मिलाइए और उसको आधा चम्मच की मात्रा, छोटी चम्मच जो होती है टीस्पून, उसमें से हाफ टी स्पून दिन में दो बार उसको नियमित रूप से दीजिए। जब वो ठीक रहता है तब भी दीजिए उसको, और अगर उसको ये कोल्ड वोल्ड पकड़ता है तो तीन बार दीजिए, सुबह दोपहर शाम। थोड़े से दिन करके देखिए। साथ में अगर ज़रूरत पड़े तो आयुर्वेदिक दवाइयाँ भी हैं, लुधियाना में जीवा की क्लिनिक है, वहाँ जाके डॉक्टर से दवाइयाँ भी ले सकते हैं आप। हमारे यहाँ एक सिरप बड़ा अच्छा बनाया है फेफड़े के लिए, गले के लिए, कासना सिरप उसको बोलते हैं। खांसी हो, जुकाम हो, दमा हो, बलगम हो, बच्चों के लिए अच्छा है। सिरप बच्चों के लिए अच्छे रहते हैं, पीने में भी ईजी। तो कासना सिरप आप लें, च्यवनप्राश उसको खिलाएं, शहद और अदरक का रस उसको पिलाएं। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि बच्चे खाने में जो है इस उम्र में मिठाइयाँ बहुत खाते हैं, टॉफ़ी, चॉकलेट, कैंडीज़। मिठाई ज़्यादा खाने से बलगम बनेगा, तो मिठाई थोड़ी नियंत्रण करें उसका। चिकनाई भी ज़्यादा ना खाएं, बच्चे हैं हम मना नहीं करते, खाएं, लेकिन ये नहीं कि हमेशा वो ऐसी चीज़ें खाते रहें जिससे बलगम बने। ठीक है
ठीक है जी, तो आपको तो डॉक्टर चौहान ने बहुत सारी चीज़ें बता दी हैं, च्यवनप्राश, कासना सिरप और शहद भी, तो आप इनको पालन कीजिए, सेवन कराइए अपने बच्चे को। और कोई भी आपको तकलीफ आए, लुधियाना की क्लिनिक आपके पास है, जीवा का हेल्पलाइन नंबर आपके पास है। हमें कॉल करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जी डॉक्टर साहब, तो एक और बहुत कॉमन रोग होता है गले का, वो है टॉन्सिलाइटिस।
जी। जी बिल्कुल।
मैं जानना चाहूँगी स्पेशली जो बच्चों में होता है, और आपने कुछ कारण बताया कि बच्चे बहुत ज़्यादा कफ प्रधान पदार्थ खाते हैं, तो इसका आयुर्वेद में क्या इलाज है या सर्जरी ही ऑप्शन है इसका?
हम्म हम्म हम्म। देखिए, हमारे यहाँ तो जो भी रोग होता है पहले हम ये जानने की कोशिश करते हैं कौन सा दोष बढ़ा है। तो जैसे टॉन्सिलाइटिस की बात की आपने, तो मुख्य रूप से दो चीज़ वहाँ पर हैं।
हम्म हम्म।
इन्फ्लामेशन है, इन्फ्लामेशन जब भी होगी तो पित्त का इन्वॉल्वमेंट उसमें हम मानते हैं जनरल, क्योंकि हीट हो, गर्म पानी यहाँ गिर जाए तो सूजन आ जाती है।
इन्फ्लामेशन कहें उसको, डॉक्टर लोग उसको इन्फेक्शन कह देते हैं, तो पित्त दोष का वहाँ पर प्रकोप हम मानते हैं। कई बार लोग कहते भी हैं कि अंदर बड़ी जलन हो रही है, बिल्कुल सूजन भी है और बड़ा दुख रहा है, खाना पानी पिए उसमें भी जलन होती है। तो जब जलन का लक्षण आ जाता है तो वो पित्त का संकेत है। दूसरा, वहाँ पर कफ भी है, म्यूकस है। कई बार आप देखें अगर टॉन्सिल्स को तो उसमें पीला पीला बलगम वहाँ जमा होता है, गला बैठ जाता है, आवाज़ नहीं आती है, बुखार चढ़ जाता है। तो टॉन्सिलाइटिस का इलाज होता है। कैसे होता है? पित्त और कफ को शमन करना है। लेकिन अब इसमें थोड़ा सा जो है टेक्निकल पॉइंट ये है कि पित्त गर्म है और कफ ठंडा है। अगर हम गर्म चीज़ को बैलेंस करना चाहेंगे तो ठंडी चीज़ देनी पड़ेगी, और ठंडी देंगे तो कफ बढ़ जाएगा उससे ज़्यादा। तो यहाँ क्या करेंगे आप, कैसे करेंगे? इसमें फिर डॉक्टर की सलाह लेनी पड़ेगी। आयुर्वेद में ऐसी औषधियाँ हैं कई बार मिला करके दी जाती हैं, जिसमें कि कोई गर्म चीज़ है और ठंडी चीज़ उसमें मिला करके एक मिश्रण बना के दी जाता है। कुछ ऐसे तासीर वाले चूर्ण हैं, औषधियाँ बहुत हैं। अगर आप जो है कास, श्वास इस रोगों के जो है अगर दवाइयों को गिनने जाएंगे, सैकड़ों दवाइयाँ मिलेंगी, एक नहीं।
हम अपनी डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन इस छोटे से ब्रेक के बाद।